मुख्यमंत्री अशोक गहलोत कांग्रेस का थोड़ा माहौल बनता है, ठंडा होता है, इसी बीच कोई न कोई इंटरव्यू बम फोड़ ही देते हैं। उन्होंने सचिन पायलट को मंत्री बनाने की सिफारिश वाली बात कह के फिर से अपना एक जादुई चाल जो है वो चल दी है। इसको लेकर सचिन पायलट के समर्थकों में थोड़ा नाराजगी जैसा माहौल सोशल मीडिया पे थोड़ा बहुत दिख रहा है। अशोक गहलोत ने हिन्दुस्तान टाइम्स की एक वरिष्ठ पत्रकार सुनेत्रा चौधरी को इंटरव्यू दिया है। ये वही सुनेत्रा चौधरी हैं जिन्होंने सलाखों के पीछे गए कई नेताओं के इंटरव्यू किए हैं और उनकी एक किताब भी है तिहाड़ डायरीज, और इस पुस्तक में उन्होंने अमर सिंह समेत कई बड़े नेता जो कि राजनीतिक रूप से या आपराधिक कारणों से तिहाड़ में गए तो उनका इंटरव्यू वाली एक किताब प्रकाशित की थी और साथ ही एक किताब उनकी तिहाड़ के जो पूर्व जेलर रहे हैं मिस्टर गुप्ता, उनके साथ एक किताब आई। तो उन्हीं सुनेत्रा चौधरी ने अशोक गहलोत के साथ इंटरव्यू किया तो अशोक गहलोत ने दो बड़ी बातें कही हैं जो कि सीधे तौर पे अशोक गहलोत के राजनीतिक भविष्य और सचिन पायलट के राजनीतिक भविष्य को अलग तरीके से इंगित करती हैं। अशोक गहलोत ने कहा है कि सचिन पायलट को 2009 में केंद्रीय मंत्री बनाया गया था कांग्रेस यूपीए सरकार में, इसमें उन्होंने सिफारिश की थी। अशोक गहलोत ने यह भी कहा है कि सचिन पायलट ने उन्हें फोन किया था तो उन्होंने कह दिया कि मैंने आपकी सिफारिश पहले ही कर दी है। अशोक गहलोत ने इस इंटरव्यू में कहा है कि वसुंधरा राजे की जब सरकार थी 2003 से 8, उसमें कई गुर्जर मारे गए थे, गुर्जर समाज में बड़ा असंतोष था। सचिन पायलट चूंकि गुर्जर समाज से आते हैं, ऐसे में उन्होंने सचिन पायलट का नाम मंत्री पद के लिए रिकमेंड किया था। सचिन पायलट को बाद में मंत्री बना भी दिया गया था। इस बयान को सचिन पायलट, उनका खेमा, समर्थक किस तरीके से लेंगे, लेकिन अशोक गहलोत ने कहा है कि उनकी लाइफ में, उनकी राजनीतिक जीवन में दुश्मनी जैसा कोई शब्द नहीं है। तो इस लाइन के बाद में महिपाल मदेरणा, मिर्धा समेत कई जो खांटी परिवार हुआ करते थे, राम सिंह बिश्नोई समेत, उनके समर्थकों में थोड़ा सा वो सोचने पे मजबूर हुए हैं, क्या वाकई अशोक गहलोत की राजनीतिक जीवन में दुश्मनी जैसा कोई शब्द है या नहीं। यही सोच सचिन पायलट के समर्थकों में है। क्या वाकई मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की राजनीति, कांग्रेस की राजनीति इतनी निर्मल है कि वो दुश्मनी को अपने मन में जगह नहीं देते? गांधीवादी छवि के नेता है, जादू के लिए विख्यात अशोक गहलोत का यह बयान कई मायनों से देखा जा रहा है और इस बयान के कई अर्थ लगाए जा रहे हैं। मुख्यमंत्री ने एक बड़ी बात यह भी कही है कि वो चाहते हैं कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष अगर उन्हें बनाया जाता है तो वो उस पर काम करना चाहते हैं। उनका यह मानना है कि मुख्यमंत्री के पद से बड़ा पद कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष का है। आपको याद दिला दें, पिछले साल एक कोशिश हुई थी, राहुल गांधी ने आह्वान किया था कि अशोक गहलोत मुख्यमंत्री जो हैं Rajasthan के, वो कांग्रेस के अध्यक्ष बने। लेकिन 25 सितंबर को एक घटना हुई और उस घटना के बाद में समीकरण बदल गए। तो कांग्रेस में अगर इस इंटरव्यू का अगर एक निचोड़ निकाला जाए तो साफ तौर पे अशोक गहलोत कोई एक बड़ा बड़ा मैसेज दे चुके हैं इसके माध्यम से, और वो ये दिखाना चाहते हैं कि अशोक गहलोत में एक पोटेंशियलिटी है जो कि कांग्रेस को आगे लेके जा सकती है, खास करके Rajasthan में सरकार रिपीट कराने का उनका जो संकल्प है। हालांकि चौथी बार गहलोत सरकार वाला जो नारा एक डिजाइन बख्शे ने मार्केट में डाला था करोड़ों की सरकारी पूंजी के आधार पे, उस नारे का अब ट्विटर या कहीं भी हैशटैग नजर नहीं आता। लेकिन मुख्यमंत्री अशोक गहलोत अभी भी यह दम रखते हैं कि वो कांग्रेस की जो नैया डगमगा रही है उसको राष्ट्र में एक आधार दे सकें, और इसी नाते उन्होंने कहा है कि कांग्रेस ने उन्हें बहुत कुछ दिया है। सचिन पायलट और अशोक गहलोत के बीच झगड़े को लेकर उन्होंने साफ कहा किसी तरह का झगड़ा नहीं है। सचिन पायलट के पिता स्वर्गीय Rajesh pilot को लेकर भी अशोक गहलोत ने कहा है हमने साथ में राजनीति की थी, उन्हें नहीं लगता कि स्वर्गीय Rajesh pilot ने जो मिजोरम में जो बम्बार्डमेंट हुआ था 1966 में, Amit Malviya BJP के नेता ने जो आरोप लगाए थे उनमें उनका कोई हाथ था। और उस समय अशोक गहलोत ने ट्वीट भी किया था, सचिन पायलट ने भी इसमें कहा कि उनके पिता का करियर यानी कि professional as a fighter pilot career बाद में शुरू हुआ था। तो बात कर रहे हैं इस इंटरव्यू की। इस इंटरव्यू में उन्होंने कई सारे सवालों के जवाब दिए हैं और ये कहा है कि सचिन पायलट और अशोक गहलोत के बीच अब किसी तरह की कोई अदावत नहीं है। तो अगर वाकई ऐसा नहीं है तो कांग्रेस के लिए शुभ संकेत हैं और 2023 के अंत में विधानसभा के होने वाले चुनाव में कई सारे समीकरण जो है वो इस बयानों की सत्यता के आधार पर तय होंगे। समीकरण क्या होंगे देखते रहिए thinq 360।